गलत कर रहा, हमारा बड़ा भाई अगर कुछ गलत किया और हम बीच में आकर एकदम सही बात अगर बोल दिए तो उसको शाबाशी मिलनी चाहिए।
नमस्कार, NEWS PR देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। देखिए, bihar के सियासी गलियारे से इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। बीजेपी से MLC tunna pandey को भाजपा ने अपनी पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। tunna pandey पिछले कुछ दिनों से विवादों में चल रहे थे, bihar के सियासी गलियारे में चर्चा में बने हुए थे। चर्चा में इसलिए बने हुए थे क्योंकि nitish kumar पर वो आरोप लगा रहे थे और nitish kumar को परिस्थितियों का सीएम बता रहे थे। इसके साथ ही वो बता रहे थे कि साल 2020 में जो bihar में विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें tejashwi यादव को बहुत ज़्यादा बहुमत से वोट मिला था, लेकिन कुछ धांधली की गई थी nitish kumar की तरफ से, नहीं तो tejashwi मुख्यमंत्री बनते। लेकिन इस विवाद पर जो है जदयू के तरफ से भी पलटवार किया गया। संजय सिंह ने यहां तक कह दिया था कि tunna pandey का हाथ तक काट दिया जाएगा। tunna pandey के इस बयान के बाद जो है कल यानी 3 जून को पार्टी की ओर से एक नोटिस जारी किया गया था। bihar सरकार पर ट्वीट कर उठाया गया था जो सवाल, उसको लेकर bihar की सियासत भी गर्म हो गई थी। सिवान के स्थानीय प्राधिकार क्षेत्र से विधान परिषद के लिए निर्वाचित tunna pandey 31 मई को ट्वीट किया था। tunna pandey ने ट्वीट में nitish kumar पर आरोप लगाया था। उन्होंने ट्वीट में लिखा था, इस बार के भी विधानसभा चुनाव में जनता ने tejashwi यादव को अपना मत देकर चुना था, लेकिन सरकारी तंत्र का दुरुपयोग करके नीतीश जी आज भी सत्ता में राज कर रहे हैं। विवाद इतना बढ़ गया था कि इसको लेकर के बीजेपी ने नोटिस तक जारी कर दिया था और 5 दिन में tunna pandey से जवाब मांगा था। लेकिन tunna pandey का इस पर भी बयान आ गया। उन्होंने कहा कि इस तरह की नोटिस हमें हमेशा मिलती रहती है और पार्टी को जो करना है वो करे, इससे मुझे कुछ भी लेना देना नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा पार्टी मुझे निष्कासित ही कर सकती है। इसके साथ ही आपको बता दें कि सिवान में tunna pandey ने शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा से भी मुलाकात की थी, जिसके बाद से bihar की सियासत में हलचल मच गई थी। tunna pandey का ऐसा रवैया, इसके क्या मायने निकाले जा सकते हैं, इन सभी पर सवाल उठने लगे थे। इस बीच जो है बीजेपी ने पार्टी से उन्हें निष्कासित कर दिया है। tunna pandey के हमले के जवाब में जदयू नेता भी हमलावर हो गए थे। जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल से ये मांग की थी कि tunna pandey पर कार्रवाई की जाए, जिसका असर आज देखने को सभी को मिल गया है। tunna pandey को पार्टी से निष्कासित कर दिया गया था और tunna pandey अपने बड़बोलेपन के लिए पिछले 2-3 दिनों से जाने जा रहे थे। उन्होंने इतना तक कह दिया था।
कि मैं डरने वाला व्यक्ति नहीं हूं, सिवान के लोग डरते नहीं हैं, मैं जनप्रतिनिधि हूं और जनता का हाथ जब तक मेरे सिर पर है मैं डरने वाला नहीं हूं। मैं बिल्कुल मजबूती के साथ खड़ा और अपने किसी बयान से पीछे नहीं हटूंगा। इतना कुछ कहने के बाद जो है bihar की सियासत में बार बार ये मांग उठ रही थी। इस बीच यही खबर आई है कि tunna pandey को बीजेपी ने पार्टी से बाहर कर दिया है। और लगातार जो है bihar की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। फेसबुक पर अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो वहाँ भी हमें लाइक और फॉलो कर लीजिए। शुक्रिया।